दोस्तों नमस्कार, हिंदी की बिंदी चैनल पर आप सब का स्वागत है, मैं हूँ डोक्टर प्रदीप प्रसन्न और आप भी प्रसन्न होंगे, ऐसा मुझे विश्वास है, तो आईए आज हिंदी व्याकरण, हिंदी भाषा, हिंदी साहित्ते में कुछ नई बाते सीखते हैं झाल अपना मालवा खाउ उजाडू सब्वता सुभाष प्रभाष चोशी द्वारा लेकित पाठ कई दुछ्रा भाग आपके स्मक्स पस्तुद है तो लीडिये ओंकारिश्वर और नेमावर जाते हुए दोनों बार बिंधे के घाट उतरने पड़े एक तरफ सिम्रोल का घाट दूसरी तरफ बिजवार दोनों में सागोन की जंगल पत्ते खाखरे होते हुए फिर भी फुनगियों पर फूल के जल्ले सिम्रोल के बीच से चोरल खुब बहती हुई बिली बिजवार में हर नाला बहरा था हर पहाड़ी नदी की रपट पर पानी था बच्पन में पित्रि पक्ष और नवरात्री पर ऐसा ही पानी मिलता था यहाँ पर जो मालवा में नर्मदा के किनारे बहुत सारे ऋब्रक्षत रूप से फूल हैं पोधे उन सब का वरणन यहाँ पर प्रचनाकार कर रहे हैं और उनकी विशेषता बता रहे हैं कि फूल समय में यह बहुत रूत सारे उगते थे लेकिन धीरे धीरे अब आज कल ये दिखाई नहीं दिते हैं नश्ट होगे स्माक्त होगे चुकि नदी ही घट गई उसका पानी घट गया तो शेश, पूधे, फूल, व्रक्ष ये घट गए हर पहाड़ी नदी की रफट पर पानी था सारे नदी नाले ऐसे ही कलमल करते जीवित होटते थे, पहाड़ों के सीने में कितने शोत हैं, सब वहे तो नीचे की काली मिटी, खूब उमक कर फल फूल और अन देती हैं जब पहाड़ों में इतने सारे जहरने बहते हैं, यह सारे अगर बहें तो इंसे जब पानी निकले तो निश्चेत रूप से मिट्टी गदगद हो जाएगी, प्रपुलित होगी और जब उसमें अन बोया जाएगा, तो वो खूब फलेगा, फूलेगा नेमावर के रास्ते पर ही केव डेश्वर है, जहां से शिप्रा निकलती है, काली डास के शिप्रा, ऐसा कहते हैं कि संस्कृत सहित्य के बड़े विद्वान काली डास ने, जो कि अनेक ग्रंत लिखे हैं, वो शिप्रा के नदी पर, किनारे पर बैठ करके सारी रचनाई उन जानापा परवत से निकली और निमाड मालवा बंदेल खंड ग्वालियर होती हुई इटावा के पास जमना में निरी, इन नदी कहां से कैसे निकलती है, कहां मिलती है, उसका एक चित्रन यहां प्रकस्त किया जाए, चंबल को हमने घाठा विलोग में देखा, काफी पानी खुब बहे अई थी, उसमें नहाते लड़के कुगर्व था, कि यहां छोटी दिफ्ती हो, तो क्या, हमारी चंबल से गंगा ही बस बड़ी है, आगे बहुत बड़ा बांध है, खुब पानी है, इस बार गांधी सागर के सब हाटक खोलने पड़े, इतना पानी भरा, गंभ कि 25 साइफन चलाने पड़े, इनि खुब पान पड़ा, 67 साल में तीसरी बार ऐसा हुआ, पारवती और काली सिंध ने फिर रास्ता रोका, दो दिन उनके पूल पर से पानी बहता रहा, इस बार मालवा की पठार की सब नग्यों में पूर आई, उसके पास से बहने वादी न भावत है, जहां पर वास्ता में पूर में ऐसा ही होता था, मालवा में शेश जगें पर भी होता था, लेकिन धीरे धीरे जैसे जैसे हम आध़नी को खोते गए हैं, वैसे वैसे हमने प्राकृतिक संपदा को खो दिया है, तो उसी ओर लेखक ध्यान आकरशिक कर रहे हैं, उ उसको हमने दोहन कर दिया, उसका शोषन कर दिया, पहले खुब नर्मदा बहती थी, पानी आता था, तमान सुधाय थी, दक्षिन से उत्तर की और धलान वाले इस पठार की सभी नदियों के दर्शन हुए, खुब पानी, खुब भावर, खुब करपा, नदी का सदा नीरा रह जीवन के शोथ का सदा जीवित रहना है, पसात ऐसा लगता है, नदी में हमेशा जल है, तो जीवन भी एक सजीव की तरहें, जीवित की तरहें, बहुत आराम से आनंद की तरहें, बहता हुआ जा रहा है, नदियों के बाद नंबर था ताला बहुता, हमारे आज की इंजिन की क्रांते के बाद मालवा में विक्रमादित्य और भोज और मुंझ रिम्सा के बहुत पहले हो गए यहां लेखक एक तरह से जो पिर्शचित आधानिक इंजिनियर या पिक्रfrinkतित अधानिक विग्रिया लेकर लेकर के जह ग्यान को प्राक्ट करने का घमंड करते हैं INSPरश प्रुवेंगे कर रहे हैं जानते थे कैसे प्रबंद किया जाता, लेकिन आज तो चाहे जहां पर बांध बना दिया, एनिकट बना दिया, सिर्फ इनी से ही काम ही चलता है, दूसरी चीजें में चाहिए, वे और मालवा के सब राजा जानते थे कि इस पठार पर पानी को रोग की रखना होगा, सब ने त जालावों को गाज से भर जानी लिया, और जमीन के पानी को पाताल से भी निकाल लिया, अर्थात बारिस के पानी को एकत्रित नहीं कर पाए, और जमीन के पानी को हमने वैसे सोख लिया, तो पानी खत्म हो गया, नदी नाले सूख गए, पगग नीर वाला मालवा सूखा हो लेकिन इस बार बिलावली भर गया है, पीपला पाला भर गया है, सिर्पूर में लबालब पानी है और ये शुन्त सागर के सभी साइफन तो चल ही थे, फिर भी इंडोर की खान और सरसोती नदियों में उतना पानी नहीं है जितने में कभी में नहया हूँ, नाव पर सेथी, अर्थाब बारिश अच्छी हुई है, उसके बावजूद भी खुब चीजे भरी हैं, लेकिन वो आनंद वैसा ताल तलया, वैसा आभास पानी का अभी नहीं हो रहा है, जैसा कि वो लेखक बता रहे हैं कि बच्पन में जब नहय थे, नावों की सहर की थी, नदियों को दे रहा करता था जितना महाराष्ट की चंद्रभागा नदी में, इंदोर के बीच से निकलने और मिलने वाली ये नदियां कभी उसे हरा भरा और गुलजार रखती थी, यानि कि इंदोर को सीचित करने वाली, इंदोर को हरा भरा रखने वाली दोनों नदियां थी, आज वे यानि कि जिसे यदा कदा हम वित्ती रोता है उसके आंसु भेखते हैं इस तरह से एक उत्मा लिहेत पानी नदियों में ऐसा भेखे है हमेशा जल रहने वाला जल से लगाला रहने वाली नदिया आंसु की तरह कुछ बूंदों के लिए जानी जाती है चो मासे में चलती है यानि कि जब बारिश का समय होता तभी बहती है ना ता पानी जिरता हुआ बाकी के महीनों में बस्तियों के नालों का पानी दोती है नदियों नदियों ने सब्धाओं को जनम दिया हमारी आज की सब्धा इन नदियों को अपने गंदे पानी के नाले बन तोर का संसादन बहुत सीमी थे और एव्यवस्थी थे एक तरह से। अपने पहले अख़वार नई दुनिया की लाइबरीरिय में अभ्धिपानी की सन 1878 से रिकोर्ड मौझूद हैं कि इनमें एक ही साल था 1899 का जब मालवा में सिर्फ 15 पॉइंट की चितर इंच पानी गिरा था लोग में यही 56 का काल है। लेकिन राजस्थान के ठेट मारवार से तब भी लोग यहीं आये थे और भेते थे कि तब भी खाने और पीने को काफी था। उस अकाल के समय भी खुब यवस्थाएं थी। तब भी यश्वन्त सागर बिलावल पानी काफी था। तब भी येश्वन सागर बिलावली, सिर्पूरो और पिपलया पाला तूटकर बहे नहीं थे 28 इन से कम बारिश होतो है सूखे का साल होता है लेकिन ऐसे साल जादा नहीं 56 के काल में देशवर में हाय हाय मचाई हो लेकिन मालवा में लोगों ने प्यार भरे प्यासे नमरे, भूखे नमरे क्योंकि उसके पहले के साल खुब पानी था और बाज के साल में पानी जिदी लगातार आपके पास एक अप्रित है तो एक दो साल सूखा पड़ जाए पानी नबर से तो भी कमी नहीं आएगी ये खास बात रचनाकारी हैं बताना चाहता है अपने नदी नाले तालाव संभाल के रखोत दुशकाल का साल मजे में निकल जाता है लेकिन हम जिसे विकास की उध्धविक सब्विता कहते हैं वे उजाड की अप सब्विता यानि कि विकास के तथाकति पैमाने पर दोड़ हैं और धोगों की नगरी के कारण जिस तरह से हम अपने आपको अथा संपदा शाली समझ रहे हैं वो एक तरह से हमारी ऐस सब्विता को जनम दे रही है उजाडने का कार्विता है नई दुनिया की ही लाइब्रेडी में कमलेश शेन और अशोग जोशी ने घरती के वातावरन को गरम करने वाली इस खाव उजाडू सब्विता की जो कत्रने निकाल रखी हैं वे बताने को काफी हैं कि मालवा धर्टी गहन गंभी क्यों नहीं है और क्यों यहां डगडग रोटी और पगपग नीद दुनिया वैसी इस तकिया रही है नई दुनिया एक बहुत चर्चीत अकबार रहा है और प्रवाट जो सी आप जानते हैं पत्त्रकार रहें बड़े पत्त्रकार है यह अकबारों की मार्ठम से बाते बता रहे हैं उन अकबारों के कटिंग से पता लगता है पहले या इस तकिया क्यों हमारे समधरों का पानी घर्म हुढ़ाय यहा, क्यों हमारी धर्ती के दरूँं पर जनी बर्ब पिंगल रही है, क्यों हमारे मोسمों का चक बघड रहा है, क्यों हमारी लबदाग में बर्फ के बजाए पानी बीराश Speak और क्यों बाड मेर में गाऊंड उते, क्यों गर्मी पढ़ रही है क्योंकि वातावरन तो वातावरन को गरम करने वाली कारबन डाय आक्साइड गैसों ने मिलके धर्ती के तापमान को तीन डिग्री सेल्सिस बढ़ा दिया है ये गैसे सबसे ज़्यादा अमेरिका और फिर यूरोप के विक्सित देसों से निकलती हैं अम लेकिन हम अपने मालवा की गहन गंभिर और पगपग मीर की डगडग रोटी देने वाली धर्ती को जाड़ने में लगे हुए हैं हम अपनी जीवन पदती को क्या समस्क्ति हैं यहां लेखक मालवा के माध्यम से पूरे वातावरन को लेकर के पूरे भारतिय वातावरन को लेकर के वैश्विक वातावरन को लेकर के बात कहना जाते हैं अमेरिका और अमेरिका जैसे कुछ धनाटे लोग जो दिन प्रति दिन तमाम तरहें के केमिकलों के माध्यम से नईने उपकरणों के माध्यम से जो एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं तो तमाम तरहें की ऐसी गैस ऐसे वातावरन में छोड़ रहे हैं चीजों को कि जिनसे हर तरह का नकारात्मत प्रभाव हो रहा है ताकमान लगातार बढ़ता जा रहा है और इन सब वैसों का प्रभाव पूरे वातावर्ण में हैं उससे मालवा ही नहीं पुरा देश, पुरा संसार, पुरा विश्व खत्रे में पढ़ रहा है और हमारी सब्वेताएं उजड रही हैं हम सिर्फ पेट भरना ही जीवन यापन का संसाधन समझ रहे हैं ये एश आराम जीवन यापन नहीं है ये जीवन को नश्ट करनाई के संकेत हैं तो दोस्तों फैर मालवा के उपत बहुती खुब सूरत ये पाठ प्रभाष चोसीजी ने लिखा जो हमने पढ़ा आपको कैसा लगा हमें जुरू बताएं अच्छा लगा हो तो वीडियो के लाइक कीजिए शेर कीजिए क्रमेंट्स कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें आपके मुन में कोई सवाल है कोई जिक्यासा है कोई प्रशन है तो आप क्रमेंट्स के बाद भी से पूछिए हम उसका समाधान करने पोशिश करेंगे नेच्ट वीडियो में हम इस पार्ट के प्रशन उप्तरों के साथ फिर मिलते हैं प्रतकले शुक्रिया नमस्कार